बूशन जूलर्स अन्मौल रिष्टों के लिए हिमाच्चल मानव अधिकार लोग गोर्डी पठान कोट मंदी फोलेर परियोजने के तहद जो कंडवाई सी सिवनी तक के 40 मोहालों के रेट सरकार ने कोडियों में लगाए गए है इस बीशे पर लोग गोर्डी लगतार फॉलें प्रवावितर के लिए शासन वे पर शासन से पिछले दो बश्यों से संगर्श कर रही है हिमाचल मानवादिकार लोग बोर्डी के अध्यक्ष दजेश पठाणिये ने कहा कि मैत्यपूरन परियोजन फॉलें को नेशनल हाईवे ना मानकर और स्टेट हाईवे भी ना मानकर जारतर कस्वों को लिंक रोड गोशित किया है और जो आवार्ड लेटर दिये हैं उनमें भी ये अधर रोड है जिसे की करीब 4,000 प्रभावितों की बहुमूले जमीन कोडियों के दाव में सरकार ने ली है जंता इस मूले में अपनी जिंदकी कैसे गुजारेगी अपने नए आशियाना कैसे बनाएगी सरकार को जंते की जरह भी चिंता नहीं है बहुत सारे प्रभावित लोगों ने माननी उच नयायले का दरवाज़ा खटखटाया है क्योंकि सरकार की और प्रशासन की इस दानली को माननी उच नयायले की रोक सकता है और लोग बोड़ी मानी उच नयायले से ये मांग करती है कि जल्द पठानकोट मंडी भू अधिगरहन प्रक्रिये के सरकल रेट की सिलेक्शन के ऊपर एक S.I.T. स्पेशल जांच कमेटी गधित की जाए और इसकी निश्पक्ष जांच कराए कि क्यों शासन और प्रशासन जनता को मौत के मुँ में दखेलना चाता है पिछले दो बश्चों से लोग बोड़ी लगतार फोरलेन के लिए संगर्श कर रही है अब अंतिम बिकल्प मानी उच नियायले पर उनकी आखरी आस टिकी है लोग बोड़ी ये आशा करती है कि मानी उच नियायले करीब 4,000 लोग कंडवार से सिबनी तक के फोरलेन प्रभावितों को उनका जायज हक मार्केट बैल्यू के हिसाब से फेक्टर टू ब्या सहीत राश्री प्रभावितों को दिलाएगी आज हिमाचल मानवदिकार लोग बोड़ी माननी उच नियाले शिमला में आई है क्योंकि जैसा कि आप सभी प्रभावितों को पता है कि प्रभावितों प्रियोजना जिसके की रेटों की समस्या जो है वह अपने चरम पर है और लोग लगातार भ्रमित होते जा रहे हैं इस लिक्षे पर जब भी हमने प्रशासन से शासन से बात करनी चाही तो उन्होंने अभी तक हमें कोई अश्वस्त नहीं किया कोई सही जवाब नहीं दिया और जब हम उन्हें उनकी गलतियां बताते हैं तो वो कहते हैं कि हमारे खलाफ आप कोड में चले जाएं वहां से आपका समाधान होगा और सरकार जो है हमें बिना मतलब के कोट कचैरी के जमिलों में डालने का प्रयास कर रही है प्रयास का गर्रिया उन्होंने डाल दिया और आज करीब 40-50 लोग उन्होंने माननी है उचने अले का दरवाजा खटटाया क्योंकि हमारे साथ इतने जालसाजी की है कि जैसे की हमारे जो एनेच बनने जा रहा प्ठानकुड मंडी उसको उन्होंने एनेच ना बनाकर स्टेट हाईवे ना बनाकर उसको एक अधर रोड यानि लिंक रोड का जो मौफजा है वो दिया जा रहा है और हमें आवार्ड मे जो शिमला मटार बन रही है उनको इस बारे में कोई भी जानकर रही है और यह पेज नहीं दे रहा है कि उनका किस रोड नैशनल हाईवे बनने जा रहा है या फिर अधर रोड बनने जा रहा है या स्टेड हाईवे बनने जा रहा है और फरकार हमें इस वेशे पर लगातार ब्रहमित करती जा रही है हमारी अब माननिया दालत से निवेदन है यह हमारी आखरी विकल्प बचाया कि हम लोग यहां पर पहुंचे हैं और इसी आस में कि हमें जो है वो जल्द नयाय मिले और एक बात मैं और कहना चाहता हूँ कि यह जो अदर रोड का जो सिल्सला है हम जब इन से पूछते हैं कि आपने यह क्या किया इतनी बड़ी धंदली किया तो हम माननिया उचनेले से भी यह निवेदन करेंगे कि एक SIT विशेच जांच टीम गठित की जाए और इतनी बड़ी धंदली जो है जो हमारी जो करोडों की लाखों की जो जमीन है उसका कोडियों का दाम क्यों लगाया जा रहा है और हमारे एनेच को सिंपल अदर रोड लिंक रोड क्यों बनाके हमें जनता को धोका दिया जा रहा है और इसके लिए पूरे शासन और प्रशासन लगा था और जंता के साथ दोका कर रहा है और हमें अब माननीय उच्च नयाले से पूरी आशा है कि वह जल्द नयाय करेंगे और लोगों को उच्चित माफजा देंगे जो की सरकार ने हमें फैक्टर टू और मार्किट वैल्यू क हिसाब से जो ब्याज सहित राशी देने का वादा किया था हम चाहते हैं कि उसे वह जल्द जल्द पूरा करेंगे और माननीय उच्च नयाले सरकार से हमें वह हक दिल लोगो हिमाचे प्लैस नियूस के लिए नूर्पूर से बूशन शर्मा की रिपोर्ट बीती आदों से नाता सहिचना सीखा हाथ थाम कर जिनके चलना सीखा गिरने लगती जब तो उनसे संबलना सीखा उनकी डांट से खुद को तराशना सीखा गर से दूर होकर भी दिल को हमेशा यह एहसास रहता है उनका प्यार और फिक्र हमेशा मेरे साथ रहता है भूशन जूलर्स अनमोल रिष्टों के लिए